हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू मैं चैनल आज मैं बनाने जा रही हूँ बैंगन का भरता तो मैंने ये भून लिये हैं बैंगन बूनने के बाद मैंने बैंगन को पानी में डिप कर दिया है थोड़ी देर उसे पानी में ही रहने दें क्योंकि वह बहुत जादा गरम होता है और अगर आपको बहुत जादा गरम लग रहा है तो आप उसे ठंडे पानी में डिप कर दीजिए क्योंकि आज कल गरमी है तो अच्छी तरह से मैं चिलका उतार के और उनको साफ कर लूँगी ताकि वो उसमें कोई भी जो ये काला चिलका रह जाता है इसके उपर वो न रह जाए और अब इसके बाद अब देखिए फ्रेंग्स बिल्कुल अच्छे से मैंने उनका चिलका उतार दिया है और उन्हें पान तो पहले हम उसे चेक कर लेंगे और फिर मैश कर देंगे उसको तो यहां पर मैंने प्याज जो है वो बड़े-बड़े पीसीज करके एक चॉपर में डाल दिये हैं चॉपर में काफी सारे प्याज भी एकदम से ही हम इजिली चॉप कर सकते हैं जैसे भरता बगारा बनाना ह उसमें हमें प्याज तोड़े जादा लगते हैं तो मैंने इसमें मोटे-मोटे प्याज काटके डाल दिये थे यह देखिए कितना एक मिनट में ही जो प्याज हैं बिल्कुल छोटे-छोटे पीसीज में कनवर्ट हो गए हैं अभी मैं आपको देखिए यह खोल के दिखाती ह है और उसमें तेल गरम होने के लिए डाल दिया है मैं सर्सों का तेल यूज कर रही हूं तो जब तक अच्छे से गरम ना हो जाए उसमें कोई भी मसाला एड ना करिए अब मैंने यहां पर डाल दिया है थोड़ा सा जीरा थोड़ी सी ही और अभी जो मैंने प्याज चॉप क यह देखिए मैंने प्याज जो है अब अच्छे से ब्राउन करके उसके बाद मैं इसमें टमाटर एड कर दूंगी मैंने चार टमाटर यूज किया है और चार पाच ही मैंने प्याज ले लिये थे अब मेरे देखिए जो प्याज है वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो इसमें अपने ड्राय मसाले आड़ करब सब अधि नमक, खल्दी , गरm अधिया ममत टिखे घ्रठी में थे सब एक एक अधिんだ नमक, घ्रmpfenम टवजि और से मशेंदे आड़ कर दिया। तो अभी मैं दो मिनट के बेट करने के बाद आपको दिखाती हूँ, यह देखिए, मसाले का जो ऑईल है वो अब उपर आ चुका है, इससे हमें यह पता लगता है कि हमारा मसाला जो है वो रिडी हो चुका है, अब मैं इसे जो टमाटर है वो अच्छे से कडची से ही थोड़ 5-6 मिनेट जो है हीट करते रहिए, उसे कुक करते रहिए ताकि उसमें अच्छे से फ्लेवर आ जाए, आपके सभी मसालों का एड हो जाए, अब यह मैंने ऊपर से डाल दी है, थोड़ी सी कसूरी मेथी, इसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है, आज अभी मेरे पास हरा दनिया नहीं है, आप इसमें हरा दनिया भी आड कर सकते हैं, तो आप मुझे बताइए कि आपको मेरे रेसिपी कैसी लगी, थैंक यू,